विदिशा जिले की गंज बासुदा में रेत, पत्थर, बालू और गिट्टी का अवेद व्यापार करने वालों पर प्रसासन ने कारीवाही के लिए अपनी कमर कसली हैं। पिछले 15 दिनों से निरंतर हो रही कारीवाही में प्रसासन को बड़ी सफलता हाथ लगी हैं। प्रसासन के सक्त रवेए के चलते अवेद व्यापार करने वालों की मजबूत जड़े अब कमजोर होने लगी हैं। कुछ व्यापारियों ने तो अपने अवेद काम पर रोक लगा रखी हैं। ज्यात हो कि पिछले कई वर्षों से अवेद उत्खनन का धंदा जोरोग पर चल रहा था। निरंतर जारी कारीवाही में अब तक लगभग 8-10 लाक रुपे की कीमत जब्त की गई। गंज बासुदा से मुकेश चतूरवधी की रिपोर्ट। राजस प्लिस प्रसाथन के दोरा अवेद उत्करन और अवेद परिवन के पतार एक अभ्यान चला जा रहा है। इसमें क्लिक साब का अस्पस नेजेस था। इस प्रकार के अवेद इत्करन के कारवाही की है। अवेद परिवन में जो ट्रक कल पुलिस प्लिस प्रसाथन ने भी कई जाएगा। आगे वेद परिवन के जाएगा। कल मेंडम आपके दोर क्या कारवाई की गई है। किस अंदर में कारवाई थी कल। अवेद पत्थरों के दूट्राब पकड़ें हैं। कर्शी भरी थी जिसमें। करिबन कि साड़े छे लाग पी थी। कि वेद तरफ दूट्राब पर शाठ लाग पान है। यह पुराईश्टा बढ़ना इस तर पर पहुंचा। कर्वाई निरंता जारी रही कोगी एगणा माना जाता है अभ्याद उत्खनन का। पत्थर का मामला हो तो इस पर आगे निरंता जारी रही कर्वाई। निरंता कारिवाई जारी रहेगी और इसके अलावा जो जुवा, सर्टा, सराफ, ड्रॉक्स, जो ही अवेदानिक कारिया है उनके पर पुरी तरह पुस्तरा आए जाएगा और मर्कुर प्रयास किये जाएगा उसे उत्ताम के लिए। हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें।